यानि कुछ ऐसे भी मंतरी शामिल होंगे मंतर मंदल में जो कि पहले अपने राजे के मुख्य मंतरी भी रह चुके हैं और इससे पहले किंद्री मंतर मंदल में भी कुछ अन्य जिम्मेदारियां समभाल चुके हैं शी किरेन रिजिजू शी भुपेंद्र यादव शी फश्यपति पारस भारतिय जनाता पार्टी के अधक्ष शी जेपी नड़ा शी मुखतार अब्बास नकवी दरबार हॉल में उपस्ते थें नई चुनोतियां देश के समक्ष हैं नया परिवेश है कोरोना महामारी के मदनजर नई परिस्थितियों से उनसे पार पाने की चुनोतियों से हम सभी जूज रहे हैं प्रशासनिक शमता और जो नए चैलेंजिज हैं नई चुनोतियां हैं देश के सामने उनको ध्यान में रखते हुए प्रगती के मार्क को प्रशस्त करने के लिए संकल्प से सिधी के जो प्रयास हैं उन को मूठ रूप देने के लिए मंद्र मंडल का विस्तार किया जा रहा है उसमें फिर बदल किया जा रहा है और उसी क्रम में इस विशेश समरूह का आजन हो रहा है राश्पति भवन के भव्य दर्बार हॉल में जो अपने आप में तमाम एतिहासिक गत्विधियां अपने दामन में समेते हुए है ग्रह मंत्री शिया मिश्शाह मौजूद हैं शिमती स्मिती जुबीन इरानी केंद्री मंत्री मंदल की सदस्य स्री गिरेराज सिंग केंद्री मंत्री मंदल में जो जिम्मेदारी समालते हैं भगवान बुद्ध की अभे मुद्रा में पांचवी शताब्दी की ये प्रतिमा है वेलवेट प्रिष्ट भूमी में जो राश्टपती भवन के दर्बार हॉल को एक अनोखी गरिमा प्रदान करती है दर्बार हॉल जहांपर देश के आजादी के समय पहले मंत्रमंडल ने शपत ली थी उसके बाद से बहुत से ऐसे एतिहासिक समारों हैं बहुत सी ऐसी एतिहासिक गतविधियां हैं जिनका आयोजन दर्बार हॉल में हुआ है और उसी कड़ी में आज का मंत्रमंडल विस्तार मंत्रमंडल का फेर बदल भी शामिल जहांपर आज संभावना है कि 53 मंत्रियों को केंद्री मंत्रमंडल में शामिल किया जाएगा रक्षामंत्रेशी राजनात सिंग भी तरबार हॉल में उपस्थे थे एक के बाद एक गर्णिमान अथितियों का आगमन जारी है शी अनुराक सिंग ठाकुर की विद्द राज्य मंत्री का डायत्व सम्हाल रहे हैं वरतमान केंद्री मंत्र मंडल में जो नई विवस्था होगी उनमें उनकी जम्यदारियों में कुछ बदलाव किया जा सकता है शी हरदीप सिंग पुरी के इंद्री मंत्र मंडल के एक और सदस्य जो किदर बाद हाल में उपस्थित हैं तो मंत्र मंडल में फेर बदल के क्रम में कुछ नए चहरों को जगह मिलने की उमीद है कुछ जो वर्तमान मंत्री हैं उनके विभागों में बदलाव की संभावना विक्त की जा रही है या फिर कुछ मंत्रियों का दर्जा भी बढ़ाया जा सकता है यानि जो राज्य मंत्री हैं उन्हें कैबनेट मंत्री बनाया जा सकता है और ये प्रशासनिक सुधार की जो लंबी परंपरा है जो लंबा सिलसला है उसका एक कदम कहा जा सकता है शीजोतरादितिसिंधिया दर्बार हौल में उपस्थित एक बहुती खास अवसर और नई चुनोतियों का सामना करने का अवसर है देश को प्रगति के पथ पर अग्रसर कराना है हम सभी का यही संकल्प है और विशेश तोर पर इस बात को ध्यान में रखते हुए कि पिछले लगभग देड़ साल में कुरोना महामारी ने संपुर्देश और सारी दुरियां के सामने जो चुनोतियां पेश की हैं वो आपने आप में अनोख ही हैं अलग तरीके की हैं और उनका पूरी द्रता के साथ सक्षम संकल्प के साथ सामना करना ही हमारा उद्देश और उसी की कड़ी में ये मंत्र मंडल का फेर बदल सह विस्तार का विशेश समारू हो आयोजन स्थल राष्टपती भवन का भव्य दर्बार हॉल जिसके बारे में कहा जाता है कि राष्टपती भवन में जो भी समारू के लिए हॉल उपलब्ध हैं उनमें सबसे महत्पूर्ण सबसे खुबसूरत दर्बार हॉल शीमति मीनाक्षी लेखी अगरेम पंक्ति में उपस्थित अराइवल अफ स्पीकर अफ लोकसभा शी ओम बिडला इन दर्बार हॉल ग्रीटेट बाइ मेंबर्स अफ उनियन कोंसल अफ मिनिस्टर्स दर्बार हॉल में आगमन हो चुका है लोकसभा के अद्दक्ष शी ओम बिडला का अबिडला का अद्दक्ष शी ओम बिडला का अधमन अभिवादन करते हॉल हुए मानिप्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी मंद्र मंदल के सथस्यों का अज़ का किंद्री मंदल का विस्तार का करक्रम दोजार उन्नीस में जब नई सरकार बनी थी मानिप्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी ने जब दूसरी मरतबा प्रधान मंत्री का डायत्व समहला था 58 मंत्रियों को मंत्र मंदल में शामिल किया गया था उसके बाद कुछ मंत्रियों ने इस्तीफा दिया है कुछ अन्य परिस्तितियां हुई हैं जिसके वज़े से मंत्र मंडल में रिक्त स्थान हुए है और इसी को ध्यान में रखते हुए आज के इस समारोह का आयुजन दर्बार हॉल में किया जा रहा है खुछी समय के उपरांत मानेनी राष्टपती शी रामनात कोविंद का आगमन होगा जो आज इस समारोह में किंद्री मंत्र मंडल में शामिल किये जाने वाले मंत्रियों को पद और गोपनियता की शपत दिलाएंगे और प्राष्टपती शी वें किये नाइदू का आगमन दर्बार हॉल में एं किया नाइदू और बार जोओ ऑूल में forward by mabas of union council of ministers टॉकिंग तो अन्रेबल प्राइमिनिस्टर शी नरेंद्र मोधी एक बहुती खास अफसर है बहुती विशिष्ट अफसर है खास तोर पर उन महान भावों के लिए जो केंद्री मंत्रमंडल में पहली बर्तबा अपनी जगह बनाने जा रहे हैं कोरूना के समय का न्यू नारबल जसे हम सभी तमाम परोटोकॉल के साथ फॉलो कर रहे हैं और अज की समारुह का आयोजन भी उसी की एक कड़ी है आगे आने वाले समय में देश के सामने तमाम चनोतियां है जिसका सामना देश को करना है देश की प्रथम महिला श्रीमिती सविता कोविन का आगमन दर्बार हॉल में अभिवादन बान्य प्रधान मंत्री श्री नरेन बोदी से उप्राश्पती श्री एम वंकया नाइडू और केंद्री मंत्र मंदल के सदस्य गड़ों से दर्बार हॉल जिसे एक खास नाम दिया गया था ब्रिटिश शासनकाल में उसे त्रोन रूम के नाम से जाना जाता था और जहां स्वतंत्र भारत की प्रथम सरकार ने 15 अगस्त 1947 को शपत ली थी इसी हॉल में देश के पहले गवर्णर जनरल चकवर्ती राजगोपालाचारी ने भी शपत ली थी आज साक्षी बन रहा है केंद्री मंत्र मंदल के 2019 के बार पहले विस्तार सहफिर बदल के इस विशेश कारिक्रम का कि जहां कुछी समय के उपरांत आगमन होगा माननी राष्टपती शी रामनात को विंका जो आज केंद्री मंद्र मंदल में शामिल किये जाने वाले सदस्यों को पद और गोपनियता की शपत दिलाएंगे दर्बार हॉल में आगबन मानेनी राश्रपती शीरामनात कोविंका कर्णिफिंक राश्रपती शीरामनात का प्रापनारामनात कोविंका कर दो कर दो कर दो माननिय राष्टपती महोद है आपकी आज्या हो तो समारो प्रारम किया जाए कबिनेट मंत्री पुराने इश्वर की शपत लेता हूं की मैं विधी द्वरा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्छी स्रद्द आवर निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव का स्रद्द पुर्वक और शुद्ध अंतकरंचे निर्वहन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं नारायन तातु राने इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे न्यात होगा उसे किसी वेक्ति को या वेक्तियों को तब के श्वाय जब की जैसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव व्यक्या सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो में प्रतेक्ष अथ्वा प्रतेक्ष रूप से संसुदित या प्रकट नहीं करूंगा अपन हुआ तो Shri Sarvanand Sonuwa I Sarvanand Sonuwa I Sarvanand Sonuwa I Sarvanand Sonuwa Do swear In the name of God That I will कर्ANSや आज़ में खिस थे हमें आप में दिचा प्रख ये भी ऑट जाओ ऑंपी common üçe आंप।ूष ए विर सब्छ देष्ट कर्जिब थे खांप वाच्ईजमा लग सम न मीए टृट झाल लिथ पर हूनि चनल मे of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. I, Sarvanamda Sonawal, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought to the under my consideration or shall become known to me as a minister for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. Thank you. Dr. Virendra Kumar. I am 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 Dr. Virendra Kumar. Shri Ramchandra Prasad Singh. Shri Ramchandra uwagę मैं मैं रामचंद्रपरशाथ ऋिश्पत लेता हूं कि मैं विधी दोड़ास्थाहिथ भारत की संविधान की पॕति सच्छी स्रधा औरुनिषण Αुर्high मैnd भारत की पर्भता और अखंडता अक्षण रख़ोंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का सुध्धा पुर्वक और सुध अंताकरन से निर्वहन करूँगा अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं रामचंदर प्रशाद सिंग इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे घ्यात होगा उससे किसी व्यक्टी या व्यक्टियों को तब कि सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना आपेक्छित हो मैं प्रत्यक्ष अतवा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा श्री अश्विनी वैष्णव इश्वर की सपत लिता हूं कि मैं विदी द्वरा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सची श्रद्दा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षोन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्दा पूर्वक और शुद्द अंतह करन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विदी के अनुसार न्याई करूंगा मैं अश्विनी वाइश्णव इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नही करूंगा. श्री पस्पधिकुमार बारास. मैं वैं आप श्री पस्पधिकुमार बारास. मैं वैं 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 या प्रच्पात अनुराग या देश के विला सभी प्रकार की लोगों के प्रती संविधान और भीधी के अविजार नियाइट करूंगा. मैं वैं पस्पधिकुमार बारास इस्वार की सपद लिता हूँ. कि जो भी सहसं के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, इस्वा मुझे ज्यात होगा इसे किसी व्यत्ति या व्यत्तियों को, तब के सिवा, जबकि ये से बंद्री की रूप में अपने करते बोगों सभ्यक्न लिभण के लिए विशा करना अपेक्षित होगा, तो मैं प्रत्यप अथ्वा और प्रत्यप शुरूप से संसुषित या प्रगत नहीं करूँ। प्रूप में से संस्दों कि अनहीं करेंड से। स्री किरन रिजी जुड़ किरन रिजी जुड़ मैं किरन रिजी जुड़ इश्वर के शपट लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्तापीद भारत के संविदान के प्रती सची शुड़ा और निश्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अच्छोंड रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का सद्धा पुर्वक और शुड़ अंतकरन से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भई या पक्षपात अनुराग या दुएश के बीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविदान और विदी के अनुसार नियाई करूंगा मैं किरेंड विजेजू इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा कि श्री राजकुमार सिंग्ग मैं मैं राजकुमार सिंग्ग इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधिद्वारस थापित भारत के संविधान के प्रती सची श्रद्धा और निशा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और घंता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंति के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पुरवक और सुध अंतकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराल या द्वेश के बिना, सभी प्रकार के लोगों के प्रती, संविधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा मैं, मैं राजकुमार सिंग इश्वर की शपत लेता हूँ, कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ज्याद होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को, तब के सिवाए जबकि ऐसा मंत्री के रूप में अपने कर् करना पेक्षित हो, मैं प्रतेक्ष अथवा अप्रतेक्ष रूप से संसूचित या प्रिकट नहीं करूँ. श्री हर्दीप सिंग पूरी I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the Union and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such a minister. Shri Mansukh Mandviya Shri Mansukh Mandviya Shri Mansukh Mandviya मैं मैं मन्सुक मांडविया इश्वर के शपत देता हूँ कि जो विशई संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव के सम्या निरोहान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो में प्रत्यक्ष अथ्वा प्रत्यक्ष रूप से संस्रुचित या प्रगट नहीं करूंगा श्री भूपेंदर यादव मैं भूपेंदर यादव इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधी दोहरा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों का शद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निडवहन करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं भूपेंद्र यादव इश्वर की शपत लेता हूं कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी विक्ति या विक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवयों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा आप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूगा श्री पर्षोत्तम रुपाला मैं पर्षोतम खोड़ावाई रुपाला इश्वर की शपट लेता हूं कि मैं विधीद्वारा स्थापीद भारत के सम्विधान के प्रती सची स्रद्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता अक्षुन रखूँगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्दा पुर्वक और सुद्ध अंता करण से निर्वहन करूँगा तता मैं भाई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रतार के लोगों के प्रती सम्विधान और विदी के अनुसार न्याए करूँगा मैं मैं पर्शोतम खोडवाई रुपाला इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशही संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा प्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा श्री जी किसंग रदी मैं गंगापुरम किशन रेड़ी इश्वर की शपत लेता हों की मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के सम्विदान के प्रती सची श्रद्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अकंडता अक्षिनु रखूँगा मैं संग के मंत्र के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्दा पूर्वक और शुद्ध अंतकरन से निर्वान करूँगा थता मैं भाई या पक्षपात अनुराग या धेश के बिना सबी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विदान और विदी के अंसार नियाय करूँगा मैं गंगापुरं किशन रेड़ी इश्वर की शेपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्र के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वेक्ती या वेक्तियों को तबकि सिवाए जबकि ऐसी मंत्री के रूप में अपने खर्तवियों का सम्यक निरुवान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संशूचित या प्रकट नहीं करूंगा स्री अन्राग सिंध ठाकुर मैं अनुराग सिंध ठाकुर इश्विर की शपत लेता हूं कि मैं विदी द्वरास्तापित भारत के संविधान के ब्रती सच्ची श्रद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटा अक्षोन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का श्रद्धा पूर्वक और शुद अन्तकरंट से निर्वाहन करूंगा तथा मैं धाय पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं अनुराग सिंग ठाकूर पीश्वर की शबत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संसोचित या प्रकट नहीं करूंगा राध्या मंत्री श्री पंकर्च जोद्री मैं पंकर्च जोद्री इस वर की सपत लिता हूं कि मैं वीदी द्वारा इस्ताफित भारत के संविदान के प्रती सची सरदा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंड़ता अच्छोड रखूंगा मैं संग के राध्यमंत्री के रूप में अपने कर्तबों का सुद्धा पूरुवक और सुद्धंत करण से निद्वान करूँगा तथा मैं भाय या प्रक्षपात अनुराग या देश के बीना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविदाना और विधी के अनुशार नया करूँगा मैं मैं पंकर चोद्री इस सवर की सपत लेता हूँ कि जो भी से संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्तिया व्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने कर्तबों के समयक निगवान के लिए ऐसा खन्ना आप एक्छित हो मैं प्रतच अथवा अप्रतच रूप से संग्चूचित या प्रकट नहीं करूँगा कि अट व्यक्तिया नहीं करता है झाल श्रीमती अनुप्रिया सिंग पटेल मैं मैं अनुप्रिया सिंग पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूं कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची श्रधा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्ष्ण रखूंगी मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्य अंतह करण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भे या पक्षपाद, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूंगी मैं मैं अनुप्रिया सिंग पटेल सत्य निष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी झाले में प्रत्यक्ष रूप झाले में प्रत्यक्ष रूप प्रोफेसर एस्पी सिंग बगेल मैं मैं प्रोफेसर एस्पी सिंग बगेल इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सम्मिधान के प्रत सच्ची स्रद्धा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की प्रगता और अखंता अक्षुन रखूँगा मैं संग के राजिमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का सुध्धा पूर्वक और सुध्ध अंताकरण से नर्वहन करूँगा तथा मैं भैय या पक्षपात, अनुराग या दूज के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रत सम्मिधान और विधी के अंसार नियाई करूँगा मैं प्रोफेसर एस्पी सिंग बगेर ईश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विसे संग के राजवंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सवाए जबकि ऐसे राजवंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रतक्ष अथवा अप्रतक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूँगा प्कूदा माँ वड्यारी में अप्रतक्ष बडह करना व折शा अष्याओ है Shri Rajiv Chandrasekhar I, Rajiv Chandrasekhar, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and consciously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Rajiv Chandrasekhar, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you very much. Thank you very much. सुष्री शोभा करंडलाजे I, Svobha Karmbalaj, do swear in the name of God that I will bear true faith and elegance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and consciously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will write to the all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear and favor, affection or ill will. I, Shobha Karanlajaya, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. God bless you. Thank you. श्री पानु प्रताव सिंग वर्मा मैं भानु प्रताव सिंग वर्मा इश्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापत भारत के सम्धान के पृति सची शिद्धा और निष्टा रखोंगा मैं भारत की प्रवता और अखंडता अक्षोंट रखोंगा मैं संगे के राजमंत्री के रूप में अपने कर्तबों का सिद्धा पूर्वा और सुद्ध अंताकरां से नर्वाहन करूँगा तथा मैं भाय या पक्सपात अनुराग या दोश के बिना किसी प्रकार के लोगों के पृति सम्मिधान और विदी के अनुसार न्याय करूँगा मैं भानु प्रताब सिंग बर्मा इसुर की सपत लेता हूँ कि जो विशाय संग्य के राजमंत्री के रूप में मेरे बिचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब तक के सेवा जब तक जबकी ऐसे राजमंत्री के रूप में अपने कर्टबों के सम्मिक निरभायन के लिए ऐसा करना अफिक्षित हो मैं प्रितिक्ष अथवा अर्टिक्ष रूप से संसूचत या प्रिकट नहीं करूँगा श्रीमती दर्षना विक्रम जार्दोष मैं सबी प्रकार के लोगों के प्रती संवीदान और विधी के अनुसार न्याई करूँगी मैं दर्षना विक्रम जर्दोष इस्वर की सपत लेती हूँ कि जो विशय संग के राजमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे गनाध होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपनी कर्तवयों के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो, मैं प्रत्यक्स रूप से संसूचित या परकट नहीं करूंगी स्रीमती मीनाक्षी लेखिए मैं मैं मिनाक्षी लेखि ईश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्यधान के प्रती सच्छी श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता को अक्षून रखूंगी मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद अंतरकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं मिनाक्षी लेखी इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकी ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवियों के समयक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी स्रीमती अन्न पूरना देवी मैं अन्न पूरना देवी सत्य निस्टा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि मैं विदिद्वारा स्थापित भारत के सम्मिदान के प्रती सची स्रद्दा और निस्टा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूंगी तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, स्वंविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं अन्पूर्णा देवी सत्यनिस्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक, निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगी स्री आ नारायन स्वामी I, I, Arniquel Abhayya Narayanaswami, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and consciously discharge my duties as a Minister of State for union and that I will do right to the all manners of people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Anikul Abhaya Narayan swami, do solemnly affirm that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the union except as by the required for the due discharge of my duties as such minister of state. Shri Kaushal Kishore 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 श्री अजय भट मैं अजय भट इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विधिद्वारा इस्तापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची शद्धा और निष्ठा रखो मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षण रखोंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का शद्धा पुर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भाई या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा मैं अजय भट इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यांत होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्वान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा आपसे बरह गेट से अ, मैं आपसे तहीं है श्री ब. L. वर्मा मैं बीयल वर्मा इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं बिधी द्वारा इस्ताफित भारत के संब्धान के प्रति सच्ची सरदा एव और निशार रखुआ मैं भारत की प्रभता और अखंडता को अक्षण रखुआ मैं संग के राजिमंत्री के रूप में अपने कर्तबियों का सिर्दा पुरुवक और सुद्ध अंताकरण से निर्वान करूँगा तता में भे या पक्षपाद अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संब्धान और विदी के अनुसार निया करूँगा मैं बियल वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो भी से संगा के राजिमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अत्वा मुझे गयात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबके ऐसे राज्यमंतरी के रूप में अपने करतवियों के समय नर्वैन के लिए ऐसा करना अपएक्शत हो मैं परत्यक्ष अत्वा अपरत्यक्ष रूप से संसूचत या परिकट नहीं कर दो श्री अजय कुमार मैं मैं अजय कुमार इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सम्मिधान के प्रति सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडुता अच्छुन रखूँगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने करतव्यों का स्रद्धा पूरत और सुद्ध अंता करण से निर्वहन करूँगा तथा मैं भै या पच्छपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूँगा मैं आप प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट्ट नहीं करूँगा अच्छपात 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 श्री चौहान देवुशिंग मैं मैं देवुशिंग चौहान इश्वर की सफ़त लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्तापी भारत के सम्मीधान के प्रती सच्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षोन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तवयोका स्रद्धा कुर्वक और सुद्ध अंता करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भई या पक्सपात अनुराग या ध्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विदी के अनुशार न्याय करूंगा मैं देवु सिंग चोहान इश्वर की सफ़र लेता हूँ कि जो विशाई संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने करतवयों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अप्रिक्षित हो मैं प्रत्यक्स अथवा अप्रत्यक्स रूप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा आपको जाई प्रत्यक्स रूप नहीं करूंगा आपको जाई प्रत्यक्स रूप नहीं करूंगा श्री भगवन्त कुवा मैं भगवन्त गुरुबा सप्पा खूबा इश्वर की शपत लेता हूं कि मैं विधिद्वारा स्तापित भारत के समिधान के प्रत्य सच्ची स्रदा और निश्टा रुखंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन ना रखूंगा मैं संगी के राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्तेवों का स्रद्दा पूर्वक और शुद्ध अंतकरण से निर्वान करूंगा तता मैं भाय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं भगवंत गुर्वा सप्पा खुबा इश्वर के सपत लेता हूँ कि जो विशे संगी के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जायेगा अथो मुझे जन्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाई जबकि एसी राज्य मंत्री के रूप में अपने करताओं का सम्यक निर्वन के लिए ऐसा करना अप्रेक्शित हो मैं प्रेक्श अथो आप्रेक्श रुप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा श्रीक अपिल मौरेश्वर पाटिव मैं मैं कपिल मौरेश्वर पाटिव इश्वर की शपत लिता हूँ कि मैं विदीदारा स्वापित भारत के सवीदान के प्रती सची श्रद्दा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अकंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रुप में अपने करतोव का शब्दा पुर्वक और शुद्दा अंतकरण से निरोहन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपाद, अनुराट या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सवीदान और विधी के अनुसार नयाई करूंगा मैं कपिल मोरेश और पाटिल इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रुप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे द्वनात होगा उसे किसी वेक्ति या वेक्तियों को तब के शिवाई जबके यसे राज्यमंत्री के रुप में अपने करतोवे के स्वम्यक, निरुवन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अत्वा प्रत्यक्ष रुप से संच्चुजित या प्रकट नहीं करूँगा कर दो कर दो सुष्री प्रतिमा बहुमिक मैं मैं भारत की प्रोभुता और अखंड़ता अक्षुन राखुंगी मैं संगा की राज्यो मंत्री की रूप में आपने कर्टपगा स्रद्धा पुर्भक और सिद्धा अंतकरन से निर्भाहन करूंगी तो था मैं भाय या पक्षपद अनुराग या देश की बिना सभी प्रकार की लोगों के प्रती संगविदान और बीदी की उनुशार ने करूंगी मैं प्रतिमा भोमिक इश्यर की शपत लिटी हूँ कि मैं जो बिश्योय संग की राज्यो मंत्री की रूप में मेरे बिचर के लिए लाया जाएगा अतोबा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्टी या बेक्टियों को तपकी सिवाएग जबकि एसे राज्यो मंत्री की रूप में अपने करतिवों का सम्मक निर्भान के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्क्ष अथवा अप्रत्क्ष रुप से सम्मसिजी या प्रकट नहीं करूंगे अप्रत्क्ष रुप सिवाएग को तो तो अन्यस्क्ष रुप Μात अप्रत्क्ष रुप इस रूप हो दो भी में आःच्प जबगाया हो डॉक्टर सुभाज सरकार मैं मैं डॉक्टर सुभाज सरकार इश्चर की शपत लेता हूँ कि मैं विधी दरा स्थापित भारत के शंग विधान के प्रती सच्ची सुधा और निश्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अक्षुन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपने कुर्टबो का सुध्ध पुर्बक और सुध्धा शुद्ध अंतक करण से निर्बहन करूंगा तथा मैं भय या पक्सपत उन्राग या देश के बिना शभी प्रकार के लोगों के प्रती शंग बिधान और बीधी के अनुशार नय करूंगा मैं डॉक्टर शुभाष शरकार इशर की शपत लेता हूँ कि जो विशय शंग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे बिचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे गैत होगा उसे किसी विक्ती या विक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तुब के शंमक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्रिक्सित हो मैं प्रत्तक्ष अथवा अप्रत्तक्ष रूप में संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा अजड़त्क्ष रूप टयाए जाया डॉक्टर भागवत किशन्राव करण मैं डॉक्टर भागवत किशन्राव करण इश्वर की शपत लेता हूं की मैं विधी द्वारा स्थापीत भारत के सविधान के प्रती सची स्रदा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभोता और अखंडता अशन्नू रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में आपने कर्टवें को स्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंदकरन से निर्वहन करूंगा तता मैं भय या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नयाई करूंगा मैं डॉक्टर भागवत किशनराव कराड इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशय संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तवों के समयक निर्वान के लिए ऐसा करना अपिक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचीत या प्रकट नहीं करूंगा या किंदोश्य अप्रस्टों अप्रस्टों अप्रस्वीट बेट्व एक अप्रस्टों और नहीं किया है दोप्तर राजकुमार रणंजन सेग्थ I, Dr. Rajkumarak Jin Singh, do swear in the name of God that I will bear true fate and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and conscientiously deserve my duties as a minister of state for the union and that I will do right to all manners of people in accordance with the constitution and the law without fear and favor, affection or ill will. I, Dr. Rajkumar Ranjan Singh, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any persons or persons any matter which shall be brought under my considerations or shall become known to me as a minister of state for the union except as may be required for the due desires of my duty as such minister of state. Thank you. Thank you. Dr. Bharti Praveen Pawar I, Dr. Bharti Praveen Pawar, Ishwar की शपत लेती हूँ कि मैं विदीद्वारस थापित भारत के सविदान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्टा रखूंगी. मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी. मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतक करण से निर्वहन करूंगी. तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सव्विदान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी. मैं मैं अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगी. प्रत्यक्ष रूप से संसूचित हैं। श्री विष्वेष्वार तूडू I, I, Shri Vishasattu, do say in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India, as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all men or people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection, or ill will. I, Sri Biswasa, do say in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons, any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you, Sri Santanu Thakur. I, Sri Santanu Thakur, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India by the law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duty as a Minister of State for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and law, without fear or favor, affection, or ill will. I, Sri Santanu Thakur, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or person, any matter which shall be brought under the Constitution or shall... under my consideration or shall become known to me as a Minister of State for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such Minister of State. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. प्रप्टर मुझापारा मेहंद्र भाई प्रप्टर मुझापारा मेहंद्र भाई प्रेमिला बेन कालु भाई इस्वर की सपट लेता हूँ की मैं विधी द्वारा स्थापिद भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभोता और अखंडता अक्षण रखूंगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने करतवियों का स्रद्दा पूरवक और सुद्ध अंतकर्ण से निरुवन करूंगा तथा मैं भाई या पक्सपात अनुराग या द्रेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और विधी के अनुसार नियाई करूंगा मैं डॉक्टर मुझपरा मैंद्र भाई प्रेमिला बेन काड़ो भाई इस्वर की सपट लेता हूँ कि जो विशाई संग के राज्यमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे गनात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियोंग को तबके सिवाई जब की ऐसे राज्यमंत्रे के रूप में अपने करतवियों के सम्यक निरुवन के लिए एसा करना अपेक्सिद हो मैं प्रत्यक्स या अथ्वा और प्रत्यक्स रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा और प्रत्यक्स रूप प्रत्यक्स रुझभ लगाई. श्री जॉन बार्ला मैं जॉन बार्ला इस्वर के सपत लेता हूं कि मैं बिदी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के प्रती सची सर्दा और मिष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अच्छुन रखूंगा मैं संग के राज्य मंत्री के रूप में अपनी कर्तब का सध्धा पुर्वक और सुद्धकरन अंतकरन से निर्वान करूंगा तथा मैं भाई या पच्छपात अनुराग या दुसेद के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती समिधान और बीदी के अनुसार न्याई करूंगा मैं जोन बरला इस्वर की सपत लेता हूं की जो विशेश संग के राज्य मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्ती या बेक्तियों को तब के सिवाई जबकि ऐसा राज्य मंत्री के रूप में अपने के लिए ऐसा करना अफिक्चीत हो मैं पर्तिक्च अथ्वा अपरिक्तिक्च रूप से संचुच या प्रकट नहीं करूंगा या अप्र वाइगा थिए Dr. L. Murugan I, Dr. L. Murugan, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and consciously discharge my duties as a minister of state for the union and that I will do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. I, Dr. L. Murugan, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the union except as may be required for the due discharge of my duties as such, Minister of State. 好 love for the union as a minister. Yeah, I say. Thank you. I'll make you a part of the union. स्री निसीत प्रामानी खाल्ण ट्राम करें तो झालाइब निसेत प्रामानी निसीत प्रामानी के दित नेश्वर झालाइबंग दित ए्टिद प्रामानी को कामा तूर्भ झालाइबंग। right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear of favor, affection or ill will. I, Nishit Pramanik, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or revel to any person or persons. Any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the Indian except as may be required for the due discharge of my duties as such minister of state. . . . . . . . झाल झाल माननीय राश्पति महोदे आपकी अनुमती हो तो समारो समापत किया जाए झाल झाल माननीय राश्पति भवन के दर्बार हौल में आयुजित केंद्री मंत्रमंडल का फेर बदल सह विस्तार का ये विशेश समारो हो अब संपन हो रहा है माननीय राश्पति शी रामनात कुविंद दर्बार हौल से प्रस्थान कर रहे हैं आज 43 मंत्रियों को उनोंने पद और गोपनियता की शपत दिलाई और इन सभी ने संकल्प लिया देश को प्रगति के पत पर ले जाने का इसके साथ ही आज का ये विशेश समारो हो यहीं संपन हो रहा है आग्या दीजे नमस्कार प्राष्ण